Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और फिर से लाया हूं मैं ये वीडियो उनके लिए जो उद्यान पर्यवेक्षक वर्ग तीन यानी कि HORTICULTURE SUPERVISOR Biology group के लिए स्टूडेंट हैं और इस एग्जाम में बैठने जा रहे हैं। तो बच्चों आज का जो टॉपिक है, जैसे कि आप इमेज से समझ गए होंगे, वो है आज का टॉपिक प्रोटोजोआ। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी काफ़ी आपके क्वेश्चन जो हैं बन सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं इसकी। तो सबसे पहले कुछ प्रोटोजोआ के जनरल करेक्टर्स को और डेफिनेशन को देख लेते हैं। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, प्रोटोजोआ डिफाइंड एज माइक्रोस्कोपिक, यानी कि जितने भी प्रोटोजोआ हैं वो सिर्फ और सिर्फ क्या होंगे, माइक्रोस्कोपिक होंगे। And acellular animalcules without tissue, यानी कि विदाउट टिश्यू होंगे, कोई टिश्यू ग्रेड ऑफ जो ऑर्गेनाइजेशन है वो आपको नहीं मिलेगा। एंड ऑर्गन, ठीक है, और पर्टिकुलर आपको कोई ऑर्गन भी इसमें नहीं मिलेगा, यानी कि सेल ग्रेड के आपको क्या मिलेंगे, ये एनिमल्स माने जाते हैं, सिंगल सेलुलर जो है वो एनिमल माने जाते हैं। बट क्या हैविंग वन और मोर न्यूक्ली, तो ये एक आपका चौथा फैक्ट बन सकता है कि प्रोटोजोआ के जो एनिमल्स हैं क्या उनके सेल में एक ही हमेशा न्यूक्ली होता है? नहीं, कई बार एक या एक से ज्यादा भी न्यूक्लियाई या न्यूक्ली हो सकते हैं। But no nucleus ever in charge of specialised part of cytoplasm. ठीक है, अच्छा, फिर दे एग्जिस्ट आइदर सिंगल और कॉलोनियल फॉर्म। ठीक है, यानी कि एक सेल के फॉर्म में होंगे या एक ही सेल जो है क्या बना देंगे, कॉलोनी की फॉर्म में बना देंगे। ठीक है, तो ये भी एक कीवर्ड हो गया कि कॉलोनी के फॉर्म में आपको मिलेंगे। With differ from Metazoa. Metazoa भी आगे चल के हम लोग समझेंगे क्या चीज है, बट इसी वजह से ये मेटाजोआ से क्या होते हैं, अलग होते हैं। Having all individuals alike except when engaged in reproductive activity. लेकिन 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 बच्चों यहाँ पे जो प्रोटोजोआ की रिप्रोडक्टिव एक्टिविटी होती है कुछ वो सिमिलैरिटी दिखाती है, किसके साथ, मेटाजोआ के साथ दिखाती है, उसको हम लोग समझेंगे आगे क्या है। अब अगर जनरल में बात करें, पॉइंट टू पॉइंट की बात करें, तो जैसे मैंने पहले बता दिया था, आ, मैं अंडरलाइन या सर्किल करता जा रहा हूँ कीवर्ड्स, आप लोग लिखते रहिएगा कि देखो सभी आपके यूजली क्या होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, ठीक है, एनिमल क्यूलस आपके होते हैं, ठीक है, और not visible without a microscope, ये हम लोग पहला पॉइंट समझ चुके हैं। दूसरा, सिंपलेस्ट एंड मोस्ट प्रिमिटिव, ठीक, of all animals with protoplasmic grade of organisation. तो ये आपका सेकंड पॉइंट आपका होगा कि इनमें कैसा होता है, protoplasmic grade of organisation होती है, प्रोटोप्लाज्म ग्रेड का। फिर बॉडी यूनिसेलुलर, जैसे मैंने शुरू में बताया था कि एक सेल का आपके बने होते हैं ये ज्यादातर, containing one or more nuclei, ये भी मैं आपको बता चुका था पहले वाले डेफिनेशन में, चौथा आपका पॉइंट हो गया। monomorphic और dimorphic जो होते हैं, ठीक है, which are monomorphic और डाई, दो वाले।
Solitary और forming loose colonies in which individual remain alike and independent, या तो सिंगल जी रहे होते हैं या कॉलोनी की फॉर्म में जी रहे होते हैं। Body symmetry none, bilateral, radial और स्फेरिकल, यानी कि त-, सभी जितने भी डिफरेंट टाइप ऑफ सिमेट्री होती है वो आपका जो प्रोटोजोआ होता है वो दिखा देता है। सारे, सारे टाइप की सिमेट्री, चाहे कोई भी ना हो, बायलैटरल, बायलैटरल पता होगा आपको कि दो बाटी दोनों एक दूसरे की मिरर इमेज बनेंगी, रेडियल आपके हो गए, ठीक है, और या स्फेरिकल हो गए, तो दोनों आपको मिल जाते हैं। फिर बॉडी नेकेड और, और बाउंडेड बाय pellicle, तो ये एक क्वेश्चन आपका बन सकता है एमसीक्यू के लिए कि प्रोटोजोआ की एनिमल्स की जो बॉडी जिस लेयर से घिरी होती है उसका बताओ इन चारों में से क्या नाम है, या pellicle जो है जैसी जो स्ट्रक्चर होता है वो किस फाइलम में आपका मिलता है, तो वो प्रोटोजोआ फाइलम में आपका मिलता है। And often provide simple to elaborate shells, इसको भी आगे देखेंगे हम लोग, और एक्सोस्केलेटन, ठीक है। Then single cell body perform all the essential what function और वाइटल एक्टिविटी, जबकि हम जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है उसमें सारे जो एसेंशियल फंक्शन परफॉर्म करने के लिए है, जैसे रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, रिप्रोडक्शन, ठीक है, डाइजेशन, उसके लिए देखो अलग-अलग से हमारे में क्या है ऑर्गन्स है, बट इसमें एक ही सेल क्या कर रहा है, सारे के सारे जो वाइटल और एसेंशियल एक्टिविटी है वो परफॉर्म कर रहा है। Hence only sub cellular physiological division of labour, ठीक है, ये वर्ड याद रखना है, की वर्ड है आपका। इनमें कैसा डिवीजन ऑफ लेबर मिलता है, तो आपने टिक करना है, एक ऑप्शन में लिखा होगा sub cellular physiological division of labour. Locomotion यानी कि चलने फिरने के लिए, लोकोमोशन के लिए क्या है इनमें, या तो pseudopodia आपको मिलेगा, ठीक है, ये कह सकते हो पहला ऑर्गन आपका हो गया, या फ्लैजिलम आपको मिलेगा, ये दूसरा आपका ऑर्गन हो गया, या cilia आपको मिलेगा, ये तीसरा आपका लोकोमोटरी ऑर्गन हो गया, या कुछ प्रोटोजोआ ऐसे होते हैं जिनमें ना तो pseudopodia होगा, ना तो flagella होगा, ना तो cilia होगा। अब आते हैं न्यूट्रिशन में कैसा होता है प्रोटोजोआ के जो एनिमल्स होते हैं। पहला इनमें मिलता है holozoic टाइप, जैसे कि एनिमल्स में होता है, ये फर्स्ट टाइप ऑफ हो गया, टिक करके आना। या होलोफाइटिक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लांट लाइक। यहाँ तो देखो एक एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है कि होलोफाइटिक न्यूट्रिशन को क्या कहते हैं या होलोफाइटिक न्यूट्रिशन क्या होता है, तो प्लांट लाइक न्यूट्रिशन को होलोफाइटिक बोलते हैं। सेप्रोफाइटिक मैं पढ़ा चुका था पहले, सेप्रोफाइटिक या पैरासिटिक जब डेड ऑर्गेनिज्म पे या डेड एनिमल्स पर जिंदा रहते हैं लोग, ठीक है। डाइजेशन जो इनमें होता है occurs intracellular inside food vacuole, बहुत ही प्यारा पॉइंट है। यहां से आपका एक एमसी क्वेश्चन बन सकता है कि इनमें जो डाइजेशन होता है वो सेल के अंदर कहाँ पे होता है, तो आपने टिक करना फूड वैक्यूल्स के अंदर होता है। Respiration excretion through general surface, ठीक है, जनरल सरफेस यानी कि इनमें रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन के लिए अलग कोई सिस्टम या ऑर्गन नहीं है, जैसे हमारे में होता है, सारा बॉडी सरफेस हो रहा है। और थ्रू क्या लिखा हुआ है, contractile vacuole which serve mainly for osmoregulation. यानी कि एक तरीके से क्वेश्चन आया कि प्रोटोजोआ में रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन इन चारों में से किसमें होता है, तो एक ऑप्शन लिखा होगा कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल से होता है। तो बच्चों ये आप टिक करके आना, ठीक है। अब यहीं पर इसका फर्दर जो है क्लासिफिकेशन किया गया है, उसको भी मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, क्योंकि कई बार फर्दर क्लासिफिकेशन पूछ लेते हैं। तो ये जो आपका फाइलम, ठीक है, ये जो आपका फाइलम प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ, ठीक, इसको फर्दर जो है सब फाइलम में बांटा गया है, ठीक है। It is further divided into sub phylum. Exam में पूछ सकते हैं कि भाई प्रोटोजोआ के सब फाइलम कौन से हैं, तो देखो पहला जो आपका सब फाइलम है इसका जो आपको याद रखना है, कई बार पूछ लिया जाता है, वो है सार्कोमेस्टिगोफोरा। मैं ब्रेक करके लिखता हूं, सार्को मेस्टिगो मेस्टिगोफोरा, ये पहला सब फाइलम है सार्कोमेस्टिगोफोरा, ठीक है। इसमें बच्चों क्या होता है, सार्को इस सब फाइलम के जो एनिमल्स होते हैं सार्कोमेस्टिगोफोरा, उनमें जो लोकोमोटरी ऑर्गन होता है वो या तो pseudopodia होता है या flagella होता है या दोनों हो सकता है, ठीक है। और न्यूक्लियाई जो होता है वो एक ही तरीके का होता है, यानी कि monomorphic होता है। तो ये क्या हो गया, सार्कोमेस्टिगोफोरा। सेकंड जो आपका इसका है सब फाइलम, सेकंड सब फाइलम वो है स्पोरोजोआ, स्पोरोजोआ, ठीक है। इसमें जो लोकोमोटरी ऑर्गन होता है वो एब्सेंट होता है, ठीक है बच्चों, इसमें क्या होता है, एब्सेंट होता है। और स्पोरोजोआ एक्सक्लूसिवली क्या होते हैं, इंडो पैरासाइट। क्वेश्चन क्या आएगा, प्रोटोजोआ का वो कौन सा सब फाइलम है जिसके सारे एनिमल इंडो पैरासाइट होते हैं, तो स्पोरोजोआ टिक करना। इसके एग्जाम्पल जैसे मोनोसिस्ट, ग्रिगैरिना, टॉक्सोप्लाजा, माइक्सोडीमिया, नॉस्मेनिया, सॉरी ये टॉक्सोप्लाजा तक, ठीक है, और प्लाज्मोडियम वाइवेक्स। फिर थर्ड जो आपका सब फाइलम होता है वो होता है नीडोस्पोरा, नीडोस्पोरा ये थर्ड सब फाइलम है बच्चों, नीडोस्पोरा। इसमें क्या होता है, spore with polar filament present होते हैं, बस। चौथा सब फाइलम जो आपका होता है सीलियोफोरा होता है, सीलियोफोरा, ठीक है, सीलियोफोरा। इसमें क्या होता है, प्रेजेंस ऑफ सीलिया, इसमें आपको एनिमल में सीलिया मिलेंगे एज लोकोमोटरी ऑर्गन। और, अ, न्यूक्ली जो है इसमें दो काइंड के होते हैं, यानी कि डाइमॉर्फिक न्यूक्ली होती है, ठीक है। तो इसका बड़ा अच्छा नन्ना मुन्ना एग्जाम्पल सीलियोफोरा सबफाइलम का क्या टिक करते हैं आप लोग, पैरामीशियम। क्वेश्चन क्या आएगा, पैरामीशियम का सब फाइलम बताओ। फाइलम तो याद है प्रोटोजोआ, सब फाइलम बताओ तो क्या टिक करोगे, सीलियोफोरा। तो उम्मीद है आप लोग को यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। अगर अब तक समझ में आ रहा है तो बच्चों इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को कीजिए, अपने दोस्तों को बताइए। इसमें हम लोग कोशिश करेंगे लगभग लगभग आपकी पूरी बॉटनी Zoology में कंप्लीट कर सकूं।